दोस्तों, महाभारत का एक फ़ेमस एपिसोड है the temptation of कर्ण, जिसमें श्री कृष्ण कर्ण से बातचीत करते हैं और अपनी बातों के ज़रिए उनको लुभाने की कोशिश करते हैं। बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम लोग ढंग से डिस्कस करेंगे कि किस तरह से ये टेम्पटेशन हुआ। शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
महाभारत का एक एपिसोड था जिसमें कर्ण, जो कुंती का सबसे बड़ा बेटा था, उसे सूर्यदेव से हुआ था। लेकिन कर्ण को वो अपने साथ नहीं रख पाई क्योंकि ये बच्चा शादी से पहले पैदा हुआ था। सूर्यदेव के ही कहने पर कुंती ने कर्ण को गंगा नदी में बहा दिया। उसके बाद कुंती की शादी पांडु से हो जाती है। भले ही बाद में कुंती के पाँच बच्चे हो गए, लेकिन कर्ण मरा नहीं था। कर्ण गंगा नदी में बहता हुआ मिला सुता अधिरथ को, जिसका कोई बच्चा नहीं था पहले से। वो इस बच्चे को अपनी पत्नी राधा के पास में लेकर जाता है और वो दोनों कर्ण को खुद के बच्चे से भी ज़्यादा प्यार करते हैं, बड़ा करते हैं। इस बात की सच्चाई श्री कृष्ण कर्ण को खुद बताते हैं, क्योंकि श्री कृष्ण को ये बात अच्छे से पता थी कि कर्ण अगर पांडवों के खिलाफ लड़ा तो पांडवों के लिए इसको हराना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो कर्ण से श्री कृष्ण ने खुद पूछा कि तुम धर्म के रास्ते पर चलने वाले एक अधर्मी का साथ कैसे दे रहे हो? सच और झूठ में तुम्हें फ़र्क समझ में नहीं आता क्या? तुम अपने ही छोटे भाइयों के खिलाफ लड़ रहे हो। कर्ण को ये बात पहले से पता नहीं थी कि वो पांडवों का सबसे बड़ा भाई है। श्री कृष्ण ने उन्हें बताया कि पांडवों की तुम सबसे बड़े भाई हो, तुम्हारी माँ को शादी से पहले एक मंत्र दिया गया था जिसे एक्साइटमेंट में तुम्हारी माँ ने पहले ही पढ़ लिया और तुम पैदा हो गए। समाज के डर से तुम्हारी माँ ने तुम्हें त्याग दिया था गंगा नदी में और सूर्यदेव की परमिशन लेकर। तो देखा जाए तो तुम सबसे बड़े पांडव हो, तुम अपने ही भाइयों के खिलाफ लड़ रहे हो कौरवों का दुर्योधन का साथ देकर। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ, इस युद्ध में अगर तुम अपने भाइयों के साथ आ जाओगे तो तुम्हें सबसे बड़े बेटे का जो सम्मान मिलना चाहिए, जो तुम डिज़र्व करते हो, वो तुम्हें मिलेगा। अभी भले ही युधिष्ठिर सबसे बड़ा है, लेकिन जब तुम राजा बनोगे तो वो तुम्हारे पीछे खड़ा होगा। भीम तुम्हारे पीछे छाता लेकर खड़ा होगा। हम सब, द्रौपदी, नकुल, सहदेव, मैं भी तुम्हारे पीछे चलूँगा। इस तरह से श्री कृष्ण ने कर्ण को लुभाने की कोशिश की। लेकिन दोस्तों, कर्ण को ये बात पहले से पता नहीं थी। उसे ये ज़रूर पता था कि उसे त्याग दिया गया था, लेकिन किसने छोड़ा था, उसकी माँ कौन थी, ये बात सुनकर कर्ण ने कहा कि एक माँ इतनी निर्दयी कैसे हो सकती है। उन्हें कोई परवाह नहीं थी कि मैं जीऊँ या मरूं, अगर मैं मर जाता तो वो तो भला हो अधिरथ का और राधा का, जिनको मैं मिला और पल गया। मुझे पालने वाले बहुत बड़े हैं, जिनका प्यार और विश्वास मैं कभी नहीं तोड़ सकता। इस पूरी दुनिया की दौलत भी मेरे कदमों में रख दो। इस दुनिया में सिर्फ दो ही लोग हैं जिनके लिए मेरे दिल में प्यार है। एक तो दुर्योधन। दुर्योधन भले ही कैसा हो, कर्ण जानता था अच्छे से कि दुर्योधन सही नहीं कर रहा था। फिर भी कर्ण ने कहा कि दुर्योधन ने मेरी तरफ तब दोस्ती का हाथ बढ़ाया था जब मुझे सच में साथ की ज़रूरत थी।
जब पूरी दुनिया मुझे धिक्कार रही थी, यहाँ तक कि गुरु द्रोणा भी, इसलिए मैं उसे धोखा नहीं दे सकता, दुर्योधन को धोखा नहीं दे सकता। दूसरी मेरी माँ राधा, जिसके नाम से मुझे जाना जाता है, जिसने मुझे अपने माँ ना होते हुए भी इस तरीके से पाला जैसे मैं उसी का बच्चा हूँ, तो मैं उन दोनों को धोखा नहीं दे सकता, तो मुझे माफ़ करिए। श्री कृष्ण से वो बोलता है कर्ण, और साथ ही साथ ऐसा भी बोलता है कि युधिष्ठिर को कभी मत बताना इस बारे में, क्योंकि युधिष्ठिर को पता नहीं है, अगर उसे पता चलेगा तो वो राज एक्सेप्ट नहीं करेगा, राजा बनना एक्सेप्ट नहीं करेगा। हे केशव, माधव, वसुदेव, मैं जानता हूँ कि ये महाभारत का युद्ध होकर रहेगा क्योंकि ये ज़रूरी है, इसे होने दीजिए। अगर मैं अपने भाइयों की साइड चला गया तो ये लड़ाई नहीं हो पाएगी और ये धर्म के खिलाफ होगा। बहुत सी कस्में हैं जिनका पूरा होना बहुत ज़रूरी है। आपको पता होगा भीम ने, द्रौपदी ने, काफ़ी सारे लोगों ने कस्में खाई थी इस युद्ध को लेकर। अगर ये युद्ध नहीं हुआ तो ये धर्म के खिलाफ होगा, ऐसा बोलकर कर्ण वहाँ से चला जाता है। अब दोस्तों इसके बाद विदुर जो कुंती से आकर कहते हैं कि कोई भी शांति नहीं चाहता, तो कुंती कहती है कि मैं खुद कर्ण से जाकर बात करूंगी। वो सब कुछ बताती है कर्ण को आकर, जो कृष्ण ने उन्हें बताया था कर्ण को, अपने भाइयों को गले लगाओ। वो ऐसा बोलती हैं कि अपने भाइयों को गले लगाओ, जब तुम और अर्जुन साथ में आ जाओगे तो दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी जो तुम दोनों को हरा सके। तो कर्ण मना कर देता है, लेकिन माँ थी, ऐसा बोलता है कि आपकी ये याचना बेकार नहीं जाएगी, क्योंकि कुंती को एक बात अच्छे से पता थी कि कर्ण को मारना पांडवों के लिए एकदम इम्पॉसिबल है, उसके कवच और कुंडल की वजह से, इसलिए समझौता करने में भलाई है। वो समझौता करने आ गई। कर्ण ने कहा, पहले तो मना कर दिया और साथ ही साथ एक बात कही कि मैं सिर्फ चार जनों को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ अर्जुन से लड़ूंगा और या तो उसके हाथों मारा जाऊंगा या फिर उसे मार दूंगा। और चिंता मत करो, तुम मेरी माँ हो, तुम्हारे पांच बेटे थे और पांच ही रहेंगे, लेकिन एक मर जाएगा, या तो अर्जुन या फिर मैं, मतलब या तो मारूंगा या मरूंगा। यहीं पर टेम्पटेशन ऑफ कर्ण खत्म होता है दोस्तों।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये कहानी समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।